चंद्रभान नाम का एक गरीब कुम्हार अपनी पत्नी शोभा के साथ वीरपुर में रहता था चंद्रभान देवी देवताओं की मिट्टी की मूर्तियां घड़े और बरतन बना कर बाजार में बेचा करता था और थोड़े बहुत जो पैसे मिलते उनसे अपने परिवार का पालन कोशन करता था चंद्रभान मा दुर्गा का परमभक्त था वो मा दुर्गा की दिन रात पुजा किया करता था एक दिन हे मा जगत जन्नी आपने हमेशा मुझे दुखी देख कर सुख की च्छाओं की है हमें आपका ही आसरा है मा हम भक्तों पर सदैव अपनी ममता रखना मा शुभा ये लो मा का प्रसाद अरे क्या हुआ शुभा तुम लेटी क्यों ही हो तबियत तो ठीक है ना पता नहीं जी सुभा से चक्कर आ रहे है और बेचैनी भी हो रही है अरे पहले क्यों नहीं बताया रुको मैं विमला दिदी को बुला कर लाता हूँ चंद्रभान पडोस में रहने वाली विमला को बुला कर लाता है विमला शुभा से सारी बाते पूछती है कुछ तेर बाद शुभा नौ महिने बाद मिठाई तयार रखना तुम मा बनने वाली हो क्या विमला दिदी ये सच है सुनो जी आपने सुना हाँ शुभा मैंने सब सुन लिया है मेरी देवी मा के कृपा से तुम्हारी गोद भर गई हे देवी मा अपने कृपा रखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद चंद्रभान और शुभा मातारानी के चल्लों में शीश नवाते हैं चंद्रभान अब्दुगनी महनत से मा दुर्गा का नाम लेते हुए मूर्तियों और बर्तन बनातों और बाजार में बेशता चंद्रभान और शुभा को बस अपने बच्चे के आने का इंतजार था एक शाम मुझे लगता है मेरे दर्ध शुरू हो गया है आप विम्ला दिदी और दाई मा को बुला लाओ विम्ला और दाई मा आ जाती है विम्ला दिदी ये मा दुर्गा का प्रसाद का जल आप शुभा के मुँ में डाल दो उसे आराम मिलेगा ये कैसा चमतकार है मा दुर्गा के नाम का जल पीते ही शोभा को ये आराम मिल गया और ये बच्चा भी आसानी से हो गया जै मा दुर्गा बधाई हो चंद्रभान भाईया लड़का हुआ है जाओ बिरिंदर हलवाई से लड़ू का डिबबा लेकर आओ चंद्रभान मिठाई खरीद कर लाता है और सबका मुह मिठा करवाता है शोभा और चंद्रभान बेटे के जन्म के बाद बहुत प्रसन थे वो अपने बेटे को मा दुर्गा के चर्णों में माथा टिकाते हैं हमारा लाल तो हमारी जान है जी मा ने प्रथम को जोली में दे दिया हमारे जीवन में खुशियां आ गई प्रथम के आजाने से चंद्रभान और शोभा की जिन्दगी ही बदल गई थी दोनों उसके साथ खेलते बाते करते अपने लाल को बहुत प्यार करते धीरे धीरे वक्त भीता प्रथम नौ महीने का हो गया था और घुटनों के बल चलता था एक सुबा सुनों जी कहां हो? अरे ये तो बरतनों के लिए चिकनी मिट्टी तयार कर रहे हैं प्रथम सो रहा है तब तक जल्दी से खाना तयार कर लेती हूँ शोभा भोजन बनाने जोपरी के भीतर चली गई चंद्रभान मा की भक्ती में आखे बंद किये मिट्टी रौन रहा था और मा का ध्यान कर रहा था चंद्रभान मिट्टी को पैरों से कुचलता जै मातादी का जाप कर रहा था तभी उसका बेटा प्रथम घुट्णों के बल चलता अपने पिता की ओर आ जाता है और अंजान पिता मिट्टी के साथ अपने कलेजे के टुकडे को भी पैरों से मसलता जाता है उसका बेटा पूरी तरह से मिट्टी में मसल चुका था चंद्रभान के पैर लहुलुहान हो चुके थे पर वो मादुर्गा की भक्ती में लीन बेखबर अपने कारे के प्रती लगाओं में था तभी शोभा आ जाती है अरे प्रथम को तुम्हें सुला कर गई थी कहां गया कहीं इनके पास न खेल रहो ये भगवान ये आपने क्या अनर्थ किया आँके खोलो आपके पैर खून से सने हुए क्यों है आपने ये क्या कर दिया हमारा लाल हमारा प्रता मिट्टी में कुछल गया नहीं ये नहीं हो सकता मैंने अपने ही बेटे को मार दिया ये मैंने क्या नर्थ कर दिया चंद्रभान मा दुर्गा के समक्ष विंती करता है हे देवी मा, हे दुर्गा मैया मैं आपकी भक्ती में लीन था मुझसे ये कैसा पाप हो गया मा हम भी अपने लाल के बिना नहीं जीएंगे आपके चरणों में सिर्फ पटक पटक कर अपनी जान दे देंगे मा यदि आपने मेरी विंती नहीं सुनी और मेरे लाल को जीवित नहीं किया तो मा पूरी दुनिया मुझे कोसेगी कि मैंने अपने ही लाल को मार दिया मेरी भक्ती की लाज रखो मा मेरी भक्ते की लाज रखो मेरे बेटे को वापस जीवित कर दो मा हे मादुर्गा सुनो जी मादुर्गा आपकी विंती जरूर सुनती है उन्हें बोलो हमारा पुत्र लोटा दे माँ हमारे पुत्र को जीवित कर दो मा हमारी रक्षा करो चंद्रभान और शोभा मादुर्गा के चर्णों में अपना सेर पटक पटक कर रोने लगते है और मादुर्गा से प्रथम को जीवित करने की विंती करते है मादुर्गा तो करुना की देवी है ममता मरी मा है वो अपने भक्तों को दुखी नहीं देख सकती चंद्रभान और शोभा के करुण स्वर सुनकर मा दुर्गा अपने विराठ रूप में शेर पर सवार होकर प्रकट होती है पुत्र चंद्रभान, पुत्री शोभा, तुम रो क्यों रहे हो, वो देखो, तुम्हारा पुत्र प्रथम बिल्कुल सुरक्षित है मा दुर्गा के चमतकार से मिट्टी में एक बच्चे का अकार बन जाता है और मा के चमतकार से प्रथम जीवित होकर मिट्टी के उपर खिलने लगता है मेरा लाल, मेरा बच्चा, मेरा प्रथम, मही आपकी जय हो मा दुर्गा आपने मेरे लाल को जीवित कर दिया मा आप शक्ति रूपा हो हे देवी मा आपकी जै हो आपकी जै हो मा आपकी सदा ही जै हो चंद्रभान और शोभा मा के चमतकार को देख खुशी से जूम उठते हैं उनके घर का चिराग मा के आशरवाद की लौ से फिर जल उठा था मा दुर्गा की भक्ति का जैकारा लगाते हुए चंद्रभान और शोभा मा दुर्गा को शीश नवाते हैं इसकी पश्यात मा दुर्गा आशरवाद देखर अंतरध्याम हो जाती है उसके बाद चंद्रभान और शोभा अपने बेटे प्रथम को लेकर मा वैशनो देवी की याथ्रा पर जाते हैं और मा वैशनो देवी दुपा के दर्शन करके अपनी जोली खुश्यों से भर कर घर लोटते हैं गरीव विध्वा और एक दलित इस्त्री थी कुछ समय पहले ही उसके पती का देहान थो गया था तब से उसने अकेले ही अपनी बेटी तारा का पालन पोश्ण किया था वो गाउं भर में जाडू लगाने का काम करती थी तथा इसके साथ ही गाउं के दुरकामंदिर के बाहर भी जाडू लगाने का कारी करती थी कुछी दिनों में नवरात्र शुरू होने वाले थे मा इस बार मैं भी नवरात्र में पूजा करूँगी और वरत रखूँगी नवरात्र के वरत बहुत कठिन होते हैं क्या तु ठीक से कर पाएगी इन्हें? हाँ मा मैंने सोच लिया है ठीक है तो मैं भी तेरे साथ इस बार वरत रखूँगी इस तरह दोनों मा बेटी ने वरत करने की तैयारी शुरू कर दी सुधा ने इधर उधर से कुछ पैसों का इंतिजाम करके पूजा का सामान खरीदा आज नवरात्र का पहला दिन था तुझे भूग तो नहीं लगी? लगी तो है पर थोड़ी थोड़ी बस अपसाच हो रहा है हम मा के दर्शन करने के बाद रत का पारण करेंगी दोनों मा बेटी मा को अर्पित करने के लिए थोड़े से फूल लेकर मंदर जाती है इन फूलों के सिवाए अर्पन करने को उनके पास कुछ और था भी नहीं मंदर में प्रवेश करने पर ध्वार पर ही पुजारी उन्हें फटकारता है एए कहां घुसी जा रही है तुझे पता नहीं कि तेरे जात वालों का मंदर में घुसना वर्जित है पुजारी जी माता के लिए तो अपने सारे बच्चे एक समान होते है फिर ऐसा भेदभाव हमारे साथ ही क्यों किया जाता है हमारा ही प्रवेश मंदर में वर्चित क्यों है हमारी बराबरी करेगी होती कौन है सदियों पुरानी रीद बदलने वाली अपनी जाद भूल गई पुजारी जी मेरी बेटी को मा के दर्शन का ये फूल चड़ाने दो तू अपनी बेटी के मुह में हमारा धर्म भ्रष्ट करेगी चुप चाप यहां से निकल जा देखो भाईयों ये अच्छूत औरत होकर मंदिर में मा के दर्शन करने आ गई है भगाओ इसे नहीं तो ये देवी के मंदिर को भेष्ट कर देगी वहां खड़े लोग उन्हें भगा देते हैं उन सब की नजर बचा कर तारा चुप चाप मंदिर के द्वार पर अपने फूल चड़ा देती है दर्शन ना होने के कारण दोनों मा बेटी भारी मन से घर लोटाती है अगले दिन जब पुजारी मंदिर खोलता है तो देखता है कि कल के चड़ाए सारे फूल मुर्चा गए है मगर द्वार के पास बड़े फूल अभी भी ताजे है ये बात सारे गाउं में फैल जाती है सब अपने आपको माता का भक्त साबित कर रहे थे वे बता रहे थे कि फूल उनके द्वारा चड़ाए गए है इन सबसे बेखबर सुधा और तारा अपनी भक्ती में मगन थी दोनों सच्चे मन से माता की पूजा करती थी इसी तरह दिन बीटते गए और महाश्ट में भी आ गई सुधा और तारा ने माता को भोग लगाने के लिए थोड़ी सी पूरिया, चने और हलवा बनाया था इन सब सामगरियों को उसने बहुत ही मेहनत से इकठा किया था तारा, आजाओ, व्रत के पारण का समय हो गया है दोनों मा बेटी अभी खाने बैठी ही थी कि बाहर से किसी बूरी औरत की आवाज आती है अरे, कोई इस पूरिया को भी कुछ खाने को दे दो दो दिनों से कुछ नहीं खाया है मैंने तारा और उसकी मा बाहर देखते हैं एक बेहत गमजोर और पूरी औरत लाटी का साहरा लेकर वहाँ खड़ी थी उसे देखकर उनके मन में दया उमडाती है वो अपना सारा खाना उस पूरिया को खिला देती है बूरिया खाना खाकर त्रिप्त हो जाती है तथा उनको एक छोटी सी पोटली देते हुए कहती है जा इसे अपने पूचा की अस्थान पर रख दे और इसे विच्या तश्मी के दिन ही खोलना जाके माता के दर्शन कर ले तुम्हारे सारे दुग दूर हो जाएंगे मा बेटी दोनों फिर थोड़े से फूल लेकर डरते डरते मंदर पहुचते हैं पुजारी जी माता ने कभी आकर मना नहीं किया हम लोगों को आपके जैसे धर्म के ठेकेदार ही हमें मंदर जाने से रोकते हैं मुझे इतना पता है कि माता के दर्बार में सब बराबर होते हैं उनकी नजरों में कोई छोटा बड़ा नहीं होता अब तु मुझे पंडिताई का पाठ पढ़ाएगी वो मंदर में आये और लोगों की ओड़ देख कर कहता है अरे भाईयों देखो ये अच्छूत फिरसे मंदिर में घुसने आ गई है इससे पहले ये देवी के मंदिर को दूशिक करे उससे पहले इस कचरे को निकाल बाहर करो सारे लोग उन्हें वहां से खदेडने लगते हैं जैसे वो कोई जानवर हो इस भाग दौड में तारा के फूल मंदिर के प्रांगर में गिर जाते हैं अगले देन जब लोग मंदिर में जाते हैं तो वो देखते हैं कि तारा की गिरे हुए फूल अभी तक ताजे हैं। लगता है ये मा बेटी जरूर कोई डायन या जादू गर्निया हैं। उन्होंने ही मंदिर पर जादू किया हुआ है। भाईयों उन्हें पकड़ कर यहां लाना होगा। उनका फैसला यहां देवी के सामने होगा। लोग दोनों मा बेटी को पकड़ कर मंदिर लाते हैं। सच सच बताओ कि तुम लोगों ने यहां क्या जादू कर रखा है। हम यहां इतनी भक्ती से मा की पूजा करते हैं। हमारे फूल तो मुर्जा जाते हैं। और तुम अच्छूत जात की औरतें जो मंदिर में प्रवेश करने के लायक नहीं हैं, उसके फूल कैसे तासे रहते हैं। हमने कुछ नहीं किया है पुजारी जी, हम कोई जादू करने नहीं हैं। लगता है यह ऐसे मूँ नहीं खोलेगी। बिचारी सुधा वहीं गिर जाती है, तारा दोड़ कर अपनी मा से लिपढ़ जाती है, तभी वहां अचानक तेज आंधी चलने लगती है। सारे सजावट भरे पंडाल उजड़ जाते हैं और दीद बुच जाते हैं। उसके बाद लोगों की आँखे आश्चरे से फट जाती हैं। उनके सामने साक्षात मदूरगा प्रकट होती है। किसने कष्ट पहुचाने की हिम्मत की मेरे भक्त को। बताओ कौन है वो पापी। पुजारी और गाउं वालों की घिकी भन जाती है। पुजारी तोड़ कर सुधा के पास जाता है और उससे कहता है। हमसे बहुत बड़ा अपराद हो गया है सुधा। हमें माफ कर दो। उधर मा का क्रोध जारी था। तुम लोग क्या सोचते हो कि भक्ती सिर्फ इस सजावट और बंडाल से ही होती है। अरे भक्ती सीखनी है तो मेरी इस भक्त से सीखो। इसकी भक्ती का ही प्रताब था कि प्रेम से खिलाई गए दो पूरियों से ही मैं त्रिप्थ हो गई। सुधा और तारा की आश्चरे का ठिकाना न रहा। दोनों के मन में एक ही बात चल रही थी। क्या उस बुढ़िया की भेश में स्वयम मा दुरगा थी। फिर तारा और सुधा मा के सामने हाथ जोड़कर खड़ी हो जाती है और कहती है। हे ममता मई तयालूमा हम सब तुम्हारे बच्चे हैं। मैं इन सब के लिए आप से शमादान मांगती हूँ। हमारे पापो को शमा करी और हमें अपने चर्णों में शरण दो। सुधा और तारा के इस प्रकार माफी मांगने से देवी का क्रोध शान्त हो जाता है। इसके साथ ही आंधी थम जाती है और बुझे ववे दीपक भी अपने आप फिर से चल जाते है। देखा इसे कहते हैं सची भक्ति तुम लोगों ने भक्ती को भी जात बिरादरी में बात रखा है। अरे मुर्खों, भक्ती को कभी भी जाद बिरादरी में नहीं तौला जा सकता है। याद रखो, मेरी नजर में तारा का भी वही अस्थान है, जो कि तुम्हारा, मेरे सामने मेरे सारे भक्तों का अस्थान बराबर है। आज तारा और सुधा की भक्ती से प्रसन्व होकर मैं इस गाउं को सुख समरिती और धन्धाने से भरपूर होने का आशिरवाद देती हूँ। इतना कहेकर देवी वहाँ से अंतर ध्यान हो जाती हैं, सारे गाउं वाले तारा और सुधा से माफी मांगते हैं। उस दिन से किसी का भी, चाहिए वो छोटी जात का हो या बड़ी जात का, मंदर में प्रवेश वर्जित नहीं रहा। आज विज्या दश्वी थी। उस बुढ़िया जो कि स्वयम मा का रूप थी कि कहे अनुसार, जब सुधा और तारा नेव पोटली खोली, तो उसमें से बह करीब विध्वा और एक दलित इस्त्री थी, कुछ समय पहले ही उसके पती का देहान थो गया था, तब से उसने अकेले ही अपनी बेटी तारा का पालन पोशन किया था, वो गाउं भर में जाडू लगाने का काम करती थी, तथा इसके साथ ही गाउं के दुर्गा मंदिर के बाहर भी जाडू लगाने का कारे करती थी, कुछी दिनों में नवरात्र शुरू होने वाले थे, मा, इस बार मैं भी नवरात्र में पूजा करूंगी और व्रत रखूंगी, नवरात्र के व्रत बहुत कठिन होते हैं, क्या तू ठीक से कर पाएगी इने, हाँ मा, मैंने पूछ लिया है, ठीक है, तो मैं भी तेरे साथ इस बार व्रत रखूंगी, इस तरह दोनों मा बेटी ने व्रत करने की तैयारी शुरू कर दी, सुधा ने इधर उधर से कुछ पैसों का इंतजाम करके पूजा का सामान खरीदा, आज नवरात्र का पहला दिन था, तुझे भूग तो नहीं लगी, लगी तो है, पर थोड़ी थोड़ी, बस अब साथ हो रहा है, हम मा के दर्शन करने के बाद व्रत का पारण करेंगी, दोनों मा बेटी मा को अरपित करने के लिए थोड़े से फूल लेकर मंदर जाती है, इन फूलों के सिवाए अरपन करने को उनके पास कुछ और था भी नहीं, मंदर में प्रवेश करने पर द्वार पर ही पुजारी उने फटकारता है, ए, कहां घुसी जा रही है, तुझे पता नहीं कि तेरे जात वालों का मंदर में घुसना वर्जित है, पुजारी जी, माता के लिए तो अपने सारे बच्चे एक समान होते हैं, फिर ऐसा भेदभाव हमारे साथ ही क्यों किया जाता है, हमारा ही प्रवेश मंदर में वर्चित क्यों है, हमारी बराबरी करेगी, होती कौन है सदियों पुरानी रीद बदलने वाली, अपनी जात भूल गई, पुजारी जी, मेरी बेटी को मा के दर्शन का ये शूत औरत होकर मंदिर में मा के दर्शन करने आ गई है, भगाओ इसे, नहीं तो ये देवी के मंदिर को भष्ट कर देगी। मगर द्वार के पास बड़े फूल अभी भी ताजे हैं, ये बात सारे गाओं में फैल जाती है, सब अपने आपको माता का भक्त साबित कर रहे थे, वे बता रहे थे कि फूल उनके द्वारा चड़ाए गए हैं, इन सबसे बेखबर, सुधा और तारा अपनी भक्ती में मग थी, दोनों सचे मन से माता की पूजा करती थी, इसी तरह दिन बीटते गए और महाश्ट में भी आ गई, सुधा और तारा ने माता को भोग लगाने के लिए थोड़ी सी पूरियां, चने और हलवा बनाया था, इन सब सामगरियों को उसने बहुत ही मेहनत से इकठा किया था तारा, आजाओ, व्रत के पारण का समय हो गया है, दोनों मा बेटी अभी खाने बैटी ही थी कि बाहर से किसी बूरी औरत की आवाज आती है, अरे, कोई इस बूरियां को भी कुछ खाने को दे दो, दो दिनों से कुछ नहीं खाया है मैंने तारा और उसकी मा बाहर देखते हैं, एक बेहत गमजोर और पूरी औरत, लाटी का साहरा लेकर वहाँ खड़ी थी, उसे देखकर उनके मन में दया उमडाती है, वो अपना सारा खाना उस बूरियां को खिला देती है, बूरिया खाना खाकर त्रिप्त हो जाती है, तथा उन मा बेटी दोनों फिर थोड़े से फूल लेकर डरते डरते मंदर पहुचते हैं, पुजारी जी, माता ने कभी आकर मना नहीं किया हम लोगों को, आपके जैसे धर्म के ठेकेदार ही हमें मंदर जाने से रोकते हैं, मुझे इतना पता है कि माता के दर्बार में सब बराबर होते हैं, उनकी नजरों में कोई छोटा बड़ा नहीं होता, अब तू मुझे पंडिताई का पाठ पढ़ाएगी, वो मंदर में आए और लोगों की ओर देख कर कहता है, अरे भाईयों, देखो, ये अच्छूत फिर से मंदिर में घुसने आ गई है, इससे पहले ये देवी के मंदिर को दूशिक करे, उससे पहले इस कचरे को निकाल बाहर करो, सारे लोग उन्हें वहां से खदेडने लगते हैं, जैसे वो कोई जानवर हो, इस भाग दौड में तारा के फूल मंदिर के प्रांगर में गिर जाते हैं, अगले दिन जब लोग मंदिर में जाते हैं, तो वो देखते हैं कि तारा के गिरे हुए फूल अभी तक ताजे हैं, लगता है ये मा बेटी जरूर कोई डायन या जादू गर्निया है उन्होंने ही मंदिर पर जादू किया हुआ है भाईयों उन्हें पकड़ कर यहां लाना होगा उनका फैसला यहां देवी के सामने होगा लोग दोनों मा बेटी को पकड़ कर मंदिर लाते हैं सच सच बताओ कि तुम लोगों ने यहां क्या जादू कर रखा है हम यहां इतनी भक्ती से मा की पूजा करते हैं हमारे फूल तो मुर्जा जाते हैं और तुम अच्छूत जात की औरतें जो मंदिर में प्रवेश करने के लायक नहीं है हमने कुछ नहीं किया है पुजारी जी हम कोई जादू गरने नहीं है लगता है यह ऐसे मूँ नहीं खोलेगी बिचारी सुधा वहीं गिर जाती है तारा दोड़ कर अपनी मा से लिपढ़ जाती है तभी वहां अचानक तेज आंधी चलने लगती है सारी सजावट भरे पंडाल उजड़ जाते हैं और दीद बुच जाते हैं उसके बाद लोगों की आंखे आश्चरे से फट जाती है उनके सामने साक्षात मदूरगा प्रकट होती है किसने कश्ट पहुचाने की हिम्मत की मेरे भक्त को बताओ कौन है वो पापी पुजारी और गाउंवालों की घिकी बन जाती है पुजारी तोड़ कर सुधा के पास जाता है और उससे कहता है हमसे बहुत बड़ा अपराद हो गया है सुधा हमें माफ कर दो उधर मा का क्रोध जारी था तुम लोग क्या सोचते हो कि भक्ती सिर्फ इस सजावट और बंडाल से ही होती है अरे भक्ती सीखनी है तो मेरी इस भक्त से सीखो इसकी भक्ती का ही प्रताप था कि प्रेम से खिलाई गई दो पूरियों से ही मैं तृप्त हो गई सुधा और तारा की आश्चरे का ठिकारा न रहा दोनों के मन में एक ही बात चल रहे थी क्या उस बुढ़िया के भेश में स्वयम मा दुर्गा थी फिर तारा और सुधा मा के सामने हाथ जोड़ कर खड़ी हो जाती है और कहती है हे ममता मईत आयालूमा हम सब तुम्हारे बच्चे हैं मैं इन सब के लिए आप से शमादान मांगती हूँ हमारे पापो को शमा करी और हमें अपने चर्णों में शरण दो सुधा और तारा के इस प्रकार माफी मांगने से देवी का क्रोथ शान्थ हो जाता है इसके साथ ही आंधी थम जाती है और बुझेवे दीपग भी अपने आप फिर से चल जाते है देखा इसे कहते हैं सची भक्ति तुम लोगों ने भक्ती को भी जात विरादरी में बांट रखा है अरे मूर्खो, भक्ति को कभी भी जाद विराधरी में नहीं तौला जा सकता है याद रखो, मेरी नजर में तारा का भी वही अस्थान है जो कि तुम्हारा, मेरे सामने मेरे सारे भक्तों का अस्थान बराबर है आज तारा और सुधा की भक्ती से प्रसनफ होकर मैं इस गाउं को सुख सम्रिती और धन्धाने से भरपूर होने का आशिरवात देती हूँ इतना कहेकर देवी वहाँ से अंतरध्यान हो जाती है सारे गाउं वाले तारा और सुधा से माफी मांगते है उस दिन से किसी का भी चाहिए वो छोटी जात का हो या बड़ी जात का मंदर में प्रवेश वर्चित नहीं रहा आज विज्या दश्वी थी उस बुढिया जो कि स्वयम मा का रूप थी कि कहे अनुसार जब सुधा और तारा नेव पोटली खोली तो उस में से बहुत सारे हीरे जवाहरात और मानिक निकले दोनों की आखों में आसु आ गए और मन मा के प्रती श्रद्धा से भर गया उस दिन से उनके जीवन में कोई कमी नहीं रही ये कहानी है कमली की कमली सबसी बेचने का काम करती थी और उसी की कमाई से अपना घर चलाती थी कमली मा दुरगा की अनन्य भगती करती थी बिना उनकी पूजा किये उसके दिन की शुरवात ही नहीं होती थी उसकी बेटी गुंजा भी अपनी मा की तरह ही दुर्गा मा से बहुत लगाव रखती थी नवरात्री आने वाली थी लोग उसकी तैयारी में लगे हुए थे कमली भी हर साल की तरह नवरात्री का व्रत रखने का सोच रही थी लेकिन उसके पती हेत राम को इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता था उसे तो बस एक चीज़ से मतलब था वो थी शराब अभी सूरश ठीक से निकला भी नहीं था कि हेत राम को शराब की तलब लग गई और कामधाम तो कोई करता नहीं था इसलिए अपनी पत्नी को आवाज दे कर बुलाने लगा और उससे पैसे भी मांगने लगा कमली अरे ओ कमली अरे मर गई क्या जल्दी से आ और सुन रही है तेरे पती परमेशवर तुझे आवाज लगा रहे है इतला कमली समझ गई कि सुबह सुबह हेत राम उसे क्यों बुला रहा है वो उसके पास तो जरूर गई लेकिन लोन बड़ा बड़ से कुछ पैसे दे मुझे शराब भी नहीं है आपको शर्म नहीं आती अभी सूरज भी ठीक से नहीं निकला है और आपको शराब चाहिए आपको ना तो अपनी फिकर है ना ही हमारी तूरज निकलने से शराब का क्या ले ना देना चलब जादा पक्वास मत कर और पैसे दे पैसे नहीं है मेरे पास पैसे नहीं है क्या मतलब पैसे नहीं है जल्दी से पैसे दे नहीं तो मार मार कर चमडी घीच लूँआ तेरी है लेकिन आज कमली भी जित पर आ गई थी और उसने अपने पती को शराब के पैसे देने से इंकार कर दिया था बस इसी बात पर हेतराम चड़ गया और उसकी पिटाई चानवरू की तरह करने लगा मुझे मस मारिये छोड़िये छोड़ दीजे मुझे कमली के पती हेतराम ने आज उसकी इतनी पिटाई की कि उसका हाथ भी ठीक से नहीं उठ रहा था गुंजा अरियो गुंजा गुंजा बेटी जरा इधरा क्या हुआ मा बेटी देखना तेरे बाबा ने इतना मारा है कि मेरा हाथ भी ठीक से नहीं उठ रहा तो आज सबजी बेशने तू चली जाना ठीक है मा, मैं चली जाती हूँ ये कहकर वो सबजी बेशने के लिए चली जाती है सबजी ले लो सबजी, ताजी ताजी सबजी ले लो बैंगन ले लो, घीया ले लो, टमाटर ले लो, सबजी ले लो धूप में पूरे दिन घूम घूम कर सबजियां बेचना वो भी पैरों में बिना चपल के कोई आसान काम तो नहीं था नवरात्रों में लोग छोटी-छोटी कन्याओं को घरों में बुला कर उनकी पूजा करते हैं उसे तरह-तरह के पक्वान खिलाते हैं लेकिन नवरात्री शुरू होने के दो दिन पहले उसी पवित्र समय में एक छोटी बच्ची बिना चपल के भूखे प्यासे कड़ी धूप में सबजियां बेच रही थी बहराल शाम को गुंजा जब घर पहुँची तो उसने देखा कि कमली बिस्तर पर लेटी हुई थी और वो करा रही है मा क्या हुआ तो इस तरह क्यों करा रही है कुछ नहीं बेटा हाथ में बहुत दर्द है सर भी पता नहीं क्यों घूम रहा है इसलिए लेट गई बेटा गुंजा ने अपनी मा के सर पर हाथ रखा तो वो गरम तवे की तरह था मा तुम्हें तो तेज बुखार है मैं बाहर से बुखार की दवा लेकर आती हूँ हेतराम ने गुंजा के हाथों से सारे पैसे चींग लिये और अपनी मा की हालत देखकर गुंजा की आँखों में आसु आ गए लेकिन वो बिचारी करती भी तो क्या करती दो दिन बाद नवरात्री थी लेकिन कमली का बुखार नहीं उत्रा लेकिन उस पर भी उसने नवरात्री का वुरत रखने का सोचा मा तू कैसे रखेगी नवरात्री का वुरत तू देख रही है ना तुझे कितना बुखार है मुझे भी दे देंगी शक्ती इस पर दोनों निवरत रखा मा की शक्ती ही थी कि कमली का बुखार अब उतर गया था लेकिन उसे कमजोर ही बहुत महसूस हो रहे थी वरत के पांचवे दिन की बात है गुंजा सबजियों की टोकरी अपने सर पर रख कर सड़क से गुजर रही थी उस दिन धूप कुछ जादा ही थी प्यास से उसका गला भी सूक रहा था अचानक उसकी नजर सड़क किनारे बेसुद लेटी एक गाय पर पड़ी वो गाय बहुत ही कमजोर लग रही थी वो भाग कर उसके पास गई गुंजा पास के नल से पानी ले आई और गुंजा को पिलाया तब गुंजा के शरीर में कुछ जान आई वो टुकुर टुकुर करके गुंजा को देखने लगी लेकिन गव माता अब भी बेसुद लेटी हुई थी गुंजा समझ गई कि भूक के कारण इनको कमजोरी आ गई है क्या करू मैं गव माता को तो भूक लगी होगी गुंजा ने अपनी आधी सबजियां गव माता को खिला दी गव माता उठकर बैट गई तुझे भूक लगी है ना और खाना है ले तु सारी सबजियों को खा ले ये कहकर उसने सारी टोकरी गव माता के सामने पलड़ दी गव माता उसे खाने लगी गुंजा पहले उसे कुछ देर तक देखती रही फिर गुंजा घर की ओर चल पड़ी आज बापा पैसो के बारे में पूछेंगे तो मैं क्या कहूंगी आज तो मेरी खुब पिटाई होगी कोई बात नहीं लेकिन मैंने कोई गलत काम थोड़ी किया है गव माता को खाना ही तो खिलाया है गुंजा को जिस बात का डर था वही हुआ भूखी प्यासी गुंजा को जहां प्यार और भोजन की जरूरत थी उसके पिता ने उसे मारना शुरू कर दिया लेकिन तभी एक घटना वहां पर घटी तभी उसके दर्वाजे पर जोर-जोर से गाई की आवाज आने लगी यही नहीं दर्वाजे पर कोई दस्टक भी देने लगा हेतराम ने दर्वाजा खोला और जैसे ही उसने दर्वाजा खोला उसके सामने एक लेडी इंस्पेक्टर खड़ी थी जिसे देखकर हेतराम की हालत पतली हो गई इंस्पेक्टर के ठीक पीछे एक गाय भी खड़ी थी ये वही गाय थी जिसको बचाने के खाते गुंजा ने अपने पिता की मार तक की परवाह नहीं की और उसे अपनी सारी सबज्या खिला दी तुम्हारा नाम हेत्राम है? जी मैडम, क्या हुआ मैडम? कुछ भूल हो गई है क्या मुझसे? उसने अपनी बात खत्मे भी नहीं की थी कि लेड़ी इंस्पेक्टर ने उसे चार डंडे खीच कर मारे अरे मैडम, क्या हुआ? आप मुझे मार क्यों रही है? तू अपनी पत्नी और बेटी पर बहुत जोर दिखाता है ना? अपनी पत्नी या बेटी को हाथ लगाया ना? तो मैं तेरा इंकाउंटर कर दूगी अरे नहीं नहीं मैडम, मैं कुछ नहीं करूँगा भगवान की कसम उसके बाद लेड़ी इंस्पेक्टर ने गुंजा को अपने पास बुलाया और कहा बेटी, तुम्हारा नाम दुरगा है तुमने जब सारी सबजया खिला दी तब मैं वहीं पर दूर खड़ी होकर तुम्हें देख रही थे और सोच रही थे कि इस लड़की का दिल कितना अच्छा है तुमने अपनी कमाई का नहीं सोच और सब कुछ गाय को दे दिया मैं तुम्हारा पीछा करती करते यहां तक आ गए और मेरे पीछे-पीछे यह गव माता भी बेटी, लोग व्रत रखते हैं, उपवास रखते हैं लेकिन दिल में दया नहीं रखते तु सबसे अलग है और सबसे प्यारी यह कहकर उसने गुंजा को गले से लगा लिया और फिर एक बार इंस्पेक्टर दुर्गा ने हेतराम को नौकरी करने और अपने परिवार की देखभाल की हिदाय दे कर वहां से चली गए और साथ ही गुंजा को कहा फिर से कोई भी दिक्कत हो तो पास वाले थाने में आ जाना मैं वहीं जूटी करती हूँ हेतराम अब सुधर गया था और वो अब काम भी करने लगा था एक दिन गुंजा ने सोचा कि क्यो ना वहां थाने में जाकर उसे दुर्गा इंस्पेक्टर को धन्यवाद कह दे और वो वहां गई भी लेकिन जब उसने पुलिस वाले से दुर्गा इंस्पेक्टर के बारे में पूछा तो उन्हों ने कहा यहां पर इस नाम की कोई इंस्पेक्टर जूटी नहीं करती गुंजा पुलिस टेशन से बाहर निकल आई और वो सोचने लगी आखिर वो औरत कौन थी जिसने उसकी मदद की हालकि उसे वो गाय भी दुबारा कभी नहीं दिखी चंद्रभान नाम का एक गरीब कुमार अपनी पत्नी शोभा के साथ वीरपुर में रहता था चंद्रभान देवी देवताओं की मिट्टी की मूर्तियां घड़े और बरतन बना कर बाजार में बेचा करता था और थोड़े बहुत जो पैसे मिलते उनसे अपने परिवार का पालन पोशन करता था चंद्रभान मादुर्गा का परमभक्त था वो मादुर्गा की दिन रात पुझा किया करता था एक दिन हे माद जगजन्नी आपने हमेशा मुझे दुखी देख कर सुख की च्छाओं की है हमें आपका ही आशरा है माः हम भक्तों पर सदैव अपनी ममता रखना मा शुभा ये लो मा का प्रसाद अरे क्या हुआ शुभा तुम लेटी क्यों ही हो तबियत तो ठीक है ना पता नहीं जी सुभा से चक्कर आ रहे है और बेचैनी भी हो रही है अरे पहले क्यों नहीं बताया रुको मैं विमला दिदी को बुला कर लाता हूँ चंद्रभान पडोस में रहने वाली विमला को बुला कर लाता है विमला शुभा से सारी बाते पूछती है कुछ तेर बाद शुभा नौ महीने बाद मिठाई तयार रखना तुम मा बनने वाली हो क्या विम्ला दीदी ये सच है? सुनो जी आपने सुना हाँ शुभा मैंने सब सुन लिया है मेरी देवी मा के कृपा से तुम्हारी गोद भर गई हे देवी मा अपने कृपा रखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद चंदरभान और शुभा मातारानी के चल्मों में शीश नवाते हैं चंदरभान अब दुगनी महनत से मा दुरगा का नाम लेते हुए मूर्तियों और बर्तन बनातों और बाजार में बेशता चंदरभान और शुभा को बस अपने बच्चे के आने का इंतजार था एक शाम मुझे लगता है मेरे दर्द शुरू हो गया है आप विमला दिदी और दाई मा को बुला लाओ विमला और दाई मा आ जाती है विमला दिदी ये मा दुर्गा का प्रसाद का जल आप शुभा के मुँमे टाल दो उसे आराम मिलेगा ये कैसा चमतकार है मा दुर्गा के नाम का जल पीते ही शुभा को ये आराम मिल गया और ये बच्चा भी आसानी से हो गया जै मा दुर्गा बधाई हो चंद्रभान भाया लड़का हुआ है जाओ विरिंदर हलवाई से लड़ू का डिबा लेकर आओ चंद्रभान मिठाई खरीद कर लाता है और सबका मुझ मिठा करवाता है शुभा और चंद्रभान बेटे के जन्म के बाद बहुत प्रसन थे वो अपने बेटे को मा दुर्गा के चड़ों में माथा टिकाते हैं हमारा लाल तो हमारी जान है जी मा ने प्रथम को जोली में दे दिया हमारे जीवन में खुशियां आ गई प्रथम के आजाने से चंद्रभान और शोभा की जिंदगी बदल गई थी दोनों उसके साथ खेलते, बाते करते अपने लाल को बहुत प्यार करते धीरे धीरे वक्त दीता प्रथम नौ महीने का हो गया था और घुटनों के बल चलता था एक सुबा सुनो जी कहां हो? अरे ये तो बरतनों के लिए चिकनी मिट्टी तयार कर रहे है प्रथम सो रहा है तब तक जल्दी से खाना तयार कर लेती हूँ शोभा भोजन बनाने जोपरी के भीतर चली गई चंद्रभान मा की भक्ती में आखे बंद किये मिट्टी डौन रहा था और मा का ध्यान कर रहा था चंद्रभान मिट्टी को पैरो से कुचलता जै मातादी का जाप कर रहा था तभी उसका बेटा प्रथम घुट्णों के बल चलता अपने पिता की ओर आ जाता है और अंजान पिता मिट्टी के साथ अपने कलेजे के टुकड़े को भी पैरो से मसलता जाता है उसका बेटा पूरी तरह से मिट्टी में मसल चुका था चंद्रभान के पैर लहुलुहान हो चुके थे पर वो मादुर्गा की भक्ती में लीन बेखबर अपने कारे के प्रती लगाओ में था तभी शोभा आ जाती है अरे प्रथम को तुम्हें सुला कर गए थी कहा गया कहीं इनके पास न खेल रहो ये भगवान ये आपने क्या नर्थ किया आँगे खोलो आपके पैर खून से सने हुए क्यों है आपने ये क्या कर दिया हमारा लाल हमारा प्रत्र मिट्टी में कुछल गया नहीं ये नहीं हो सकता मैंने अपने ही बेटे को मार दिया ये मैंने क्या नर्थ कर दिया चंद्रभान मा दुर्गा के समक्ष विंती करता है हे देवी मा, हे दुर्गा मैया मैं आपकी भक्ती में लीन था मुझसे ये कैसा पाप हो गया मा हम भी अपने लाल के बिना नहीं जीएंगे आपके चरड़ों मैं सिर्फ पटक पटक कर अपनी जान दे देंगे मा यदि आपने मिरी विंती नहीं सुनी और मेरे लाल को जीवित नहीं किया तो मा, पूरी दुनिया मुझे कोसेगी कि मैंने अपने ही लाल को मार दिया मेरी भक्ती की लाज रखो मा मेरी भक्ते की लाज रखो मेरे बेटे को वापस जीवित कर दो मा हे मादुर्गा सुनो जी मादुर्गा आपकी विंती जरूर सुनती है उन्हें बोलो हमारा पुत्र लोटा दे माँ हमारे पुत्र को जीवित कर दो मा हमारी रक्षा करो चंद्रभान और शोभा मादुर्गा के चर्णों में अपना सेर पटक पटक करोने लगते हैं और मादुर्गा से प्रथम को जीवित करने की विंती करते हैं मादुर्गा तो करुना की देवी है ममता मरी मा है वो अपने भक्तों को दुखी नहीं देख सकती चंद्रभान और शोभा के करुण स्वर सुनकर मा दुर्गा अपने विराठ रूप में शेर पर सवार होकर प्रकट होती है पुत्र चंद्रभान, पुत्री शोभा, तुम रो क्यों रहे हो, वो देखो, तुम्हारा पुत्र प्रथम बिल्कुल सुरक्षित है मा दुर्गा के चमतकार से मिट्टी में एक बच्चे का अकार बन जाता है और मा के चमतकार से प्रथम जीवित होकर मिट्टी के उपर खिलने लगता है मेरा लाल, मेरा बच्चा, मेरा प्रथम, मैं आपकी जय हो मा दुर्गा आपने मेरे लाल को जीवित कर दिया मा आप शक्ति रूपा हो हे देवी मा आपकी जै हो आपकी जै हो मा आपकी सदा ही जै हो चंद्रभान और शोभा मा के चमतकार को देख खुशी से जूमूटते हैं उनके घर का चिराग मा के आशरवाद की लौ से फिर जल उठा था मा दुर्गा की भक्ति का जैकारा लगाते हुए चंद्रभान और शोभा मा दुर्गा को शीश नवाते हैं इसकी पश्यात मा दुर्गा आशरवाद दे कर अंतरध्याम हो जाती है शुभा, माने हमारी भक्ते की लाझ बचाली आज उन्होंने हमारे प्रथम को नया जीवन दिया है इसलिए हम प्रथम को मा वैशनोदेवी के दर्षणों के लिए लेकर जाहेंगे उसके बाद चंद्रभान और शुभा अपने बेटे प्रथम को लेकर मा वैश्मो देवी की लाप्सा पर जाते हैं और मा वैश्मो देवी दुखा के दर्शन करते अपनी जोली खुश्यों से भर कर घर लोटते हैं माधवपुर गाउं में सोनिया नाम की एक लड़की अपने माधवपिता के साथ रहती थे कुछ समय बाद सोनिया की शादी रामपुर गाउं के रहने वाले किशोर से हो जाती है सोनिया के माधवपिता दहेश देने में असमर्थ थे जिसके कारण उसके साथ ससुर उसको बिलकुल भी पसंद नहीं करते और उससे नफरत करने लगते हैं दूसरी तरफ सोनिया का पती किशोर भी स्वभाव से लालची था और कुछ समय बाद सोनिया गर्भवती हो जाती है लेकिन उसके ससुराल वाले उसकी बिलकुल भी परवाह नहीं करते और तीनों जान बूझ कर सोनिया को परिशान करते थे फिर एक दिन सोनिया के साससुर और उसका पती तीनों बैटकर सबसी में नमक और मिर्च जादा डाल देते हैं और मूँ बनाते हुए सोनिया को कहती है कि अरे ओ नालाइक आज ये तुने कैसा खाना बनाया है खाना बहुत ही बक्वास बनाया है क्यूं क्या हुआ ममी जी मैंने इतनी मैनत से आप लोगों के लिए खाना बनाया है फिर आप खाने को इतना बुरा क्यों कह रही हो उसके बाद किशोर खाने की थाली को फेंक देता है और सोनिया की पिटाई करने लगता है ये देख उसके साससुर बहुत खुश होते है और किशोर उसे मारने लगता है मार खाने के बाद सोनिया रोती हुई चुप चाप अपने कमरे में चरी जाती है वहाँ बैटकर रोते हुए अपनी किसमत को कोस्ती है लेकिन अब ये रोस की बाद हो चलीती सोनिया बाद बाद पर अपने ससुराल वालों से मार खाती थी और धीरे धीरे उसकी जिन्दगी नरग बन चुकी थी लेकिन सोनिया चुप चाप सारे दुख बरदाश्ट कर रही थी और फिर एक दिन उस गाउं में डॉक्टरों की टीम आती है जो गर्भुवती महिलाओं को मुफ्त में खाने का सामान और दवाईया देने का काम करती थी और फिर एक डॉक्टर सोनिया का चेक अप करने के बाद चिन्ता जाहिर करते हुए कहता है कि अरे बेटी तुम तो बहुत कमजोर हो ऐसी हालत में तुम्हें तो बहुत पौश्टिक आहार की जरूरत है इस वक्त जरा सी लापरवाही भी तुम्हारी सेहत के लिए खतरनाक हो सकती है क्या तुम्हें अपने बच्चे की जरा भी चिन्ता नहीं है अब तुम घर जाओ और अपने साथ-साथ अपने बच्चे का भी खुब ध्यान रखो डॉक्टर की बाते सुनकर सोनिया फूट-फूट करोने लगती है और उसे अपने घर के हालातों के बारे में सब बता देती है सोनिया की बात सुनकर डॉक्टर को उस पर बहुत तरस आता है और फिर वो सोनिया को खाने के लिए धेर सारे फलों की टोकरी और पॉस्टी काहार देता है डॉक्टर की उदारता देख सोनिया की आंखों में आसु आ जाते हैं और वो उसका तहे दिल से शुक्रिया आदा करती है उसके बात सोनिया घर की ओर निकलने लगती है लेकिन जैसे ही सोनिया घर पहुँचती है उसकी सास की नजर उसके थैले पर पड़ती है अरी बहु तेरे पास खाने की इतनी सारी चीज़े कहां से आई मा जी हमारे गाउं में डॉक्टरों की टीम आई है उन्होंने मुझे खाने का ये सब सामान दिया है अच्छा तो तू महरानी की तरह बैट कर इतनी अच्छी चीज इखाएगी और हम सुखी रोटी तोड़ेंगे चल लाए थला मुझे दे ये भगवान ये तूने मुझे किन लालची लोगों के पल्ले बान दिया है ये सब लोग सेफ अपने स्वार्थ के बारे में सोचते है मेरे बारे में ना सही कम से कम मेरे होने वाले बच्चे के बारे में तो सोचे इनके दिल में तो जरा भी दया भावना नहीं है पर अब बस बहुत हो क्या, अब मैं इनकी अत्याचार और बरदाश नहीं कर सकता। उसके बाद सोनिया उस घर को छोड़ कर चली जाती है और भटकते हुए जंगल में पहुँच जाती है। काफी देर चलने के कारण सोनिया ठक जाती है और उसे भूग भी लगने लगती है। सोनिया जंगल में फल का पेड ढूनने की कोशिश करती है पर उसे कोई पेड दिखाई नहीं देता। तभी उसे अपने सामने एक नदी दिखाई देती है। सोनिया जैसे ही पानी पीने के लिए नदी के किनारे पर पहुँशती है कि तभी अचानक एक सुनेहरे रंग की मचली बाहर निकलाती है मुझे बचालो एक दुष्ट मगरमच मुझे खाना चाहता है भगवान के लिए मेरी रक्षा करो फिर अगले ही पल मचली को पकड़ने के लिए मगरमच उसका पीछा करते हुए वहाँ आ जाता है सोनिया मचली को बचाने के लिए उसे पकड़ कर किनारे पर ले आती है लेकिन मगरमच सोनिया का पीछा करने लगता है तबी सोनिया जमीन पर पड़े पत्थर को उठा कर मगरमच को मार देती है ये देखकर मगरमच घबरा कर वहां से भाग जाता है देखो मगरमच भाग गया, अब तुम पूरी तरह सुरक्षित हो मेरी जान बचाने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया लेकिन तुम इस जंगल में क्या कर रही हो सोनिया मचली को अपनी दुग भरी जिंदगी के बारे में सब कुछ बता देती है अच्छा, तो ये बात है, तुम चिंता मत करो सामने वाली पहाडी पर एक लक्षमी माता का मंदिर है तुम वहाँ चली जाओ, वहाँ तुम्हारे सारे दुग दर दूर हो जाएंगे लेकिन उससे पहले तुम मुझे पहाडी के किनारे वाले तालाब में छोड़ दो सोनिया बिल्कुल वैसा ही करती है मचली को तालाब में छोड़ने के बार वो पहाड़ी वाले मंदिर में चली जाती है और उस दिन से सोनिया मंदिर में रहने लगती है वो अपना सारा दिन मंदिर की सेवा में गुजारती है दूसरी तरफ राथ होते ही वो मंदिर के एक कोने में सो जाये करती थी फिर धीरे धीरे कई दिन बीट जाते हैं और सोनिया का प्रसव का समय आ जाता है और वो एक बेटी को जन्म देती है लेकिन वो लड़की शारीरिक रूप से बहुत कमजोर होती है और जन्म लेने के कुछ देर बाद ही वो प्रांड त्याग देती है इस बात से सोनिया को बच्चे की आत्मा प्रकट होती है ये चवतकार देख सोनिया हैरत में पर जाती है तभी बच्चे की आत्मा सोनिया से कहती है अब तुम्हें दुखी होने की जरूरत नहीं है मा लक्ष्मी माता ने मुझे तुमारे कश्टों को दूर करने के लिए भीजा है अब मैं उन द आग लगा देती है ये देख के शोर और उसके माता-पिता घबरा जाते हैं अरे ये सब क्या हो रहा है अचनक से हमारे गर में आग कैसे लग गई फिर वो तीनो पानी से आग बुझाने की कोशिश करते हैं लेकिन वो पानी तेल में बदल जाता है और आग और जोर से भड़क लगती है ये देख तीनो घबरा कर वहां से भागने लगते हैं लेकिन तभी दर्वाजे पर सोनिया के बच्चे की आत्मा उन्हें रोक लेती है तुम तीनो के पापों का घड़ाब भर चुका है इसलिए तुम तीनो अब यहां से नहीं निकल सकते अरे ये तो किसी सुकून मिलेगा आखिर हम लोगों ने तुमारा क्या बिगाड़ा है तुम हमारी जान लेने पर क्यों तुरी हो इतना कहकर बच्चे की आत्मा उन्हें तीनों को घर के अंदर धक्का दे देती है और दर्वाजा बंद कर देती है तीनों आग में जुलस जाते है थोड़ी ह सुनिया दो सुन्दर लड़कियों को जर्म देती है उनके हाथों में सोने के सिक्कों से भरी दो धैलियां थी और तभी मंदिर में दिये जलने लगते है पूरे आस्मान में चारू तरफ पटाकों की रोश्नी फैल जाती है साथ ही सोनिया के सामने मिठाईयों और सुन्दर कपरों से सजी चांदी की धाली प्रकट हो जाती है ये चमतकार देख सोनिया बहुत खुश होती है और लक्ष्मी मा को प्रणाम करने मक्ती है उसके बाद सोनिया थैले में मौझूद सोने के सिक्के बेच कर एक सुन्दर सा घर ले लेती है और इसी तरह लक्ष्मी मा के आशिरवात से सोनिया के सारे दुख दर दूर हो जाते हैं और वो हसी खुशी सारी जिंदगी अपनी दोनों बेटियों के साथ प्यतीत करती है